दोस्तों Realme का C35 बहुत ही ज़्यादा आपको सबको पसंद आ रहा है और बहुत सारे लोग इसको पसंद कर रहे हैं दोस्तों, क्योंकि काफ़ी बढ़िया स्मार्टफोन है। बारह हज़ार का आपको मिलता है, ट्वेल्व थाउजेंड का। लेकिन दोस्तों इन्फिनिक्स ने दोस्तों इससे तीन हज़ार सस्ता इसके कंपटीशन में स्मार्टफोन लॉन्च कर दिया, सिर्फ नौ हज़ार का, इन्फिनिक्स का Hot 11 2022। तो इस वीडियो में मैं इन दोनों में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा आपको Hot 11 2022 खरीदना चाहिए जो तीन हज़ार और सस्ता है C35 से, या फिर दोस्तों आपको C35 खरीदना चाहिए बारह हज़ार में। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। इसके अलावा दोस्तों वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दीजिए। और दोस्तों रेट जो है थोड़े चेंज होते रहते हैं, कई बार ऑनलाइन सेल लग जाती है। तो लेफ्ट साइड पर जो दोस्तों ऑप्शन आ रहा है व्यू प्रोडक्ट्स का, इस पर क्लिक करके एक बार रेट ज़रूर चेक कर लीजिएगा। हो सकता है आपको ये और सस्ते मिल जाए, क्योंकि ऑनलाइन कई बार सेल लग जाती है। चलिए देखते हैं रियलमी के C35 के साथ आपको बारह हज़ार में क्या क्या दिया गया है। तो सबसे पहले एक मिनी बॉक्स मिल जाता है दोस्तों, जिसमें लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर यूज़र मैनुअल दिए गए हैं इसके, कवर इसके साथ आपको दोस्तों नहीं मिलता। इसके बाद मिलता है फ़ोन एक रैपर के अंदर, जिसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। बाकी दोस्तों इसके साथ आपको ये टाइप सी केबल दी गई है, लेंथ और क्वालिटी इसकी दोनों काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। और दोस्तों लास्ट में रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर, इसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। इसके साथ दोस्तों आपको चार्जर मिल जाता है एटीन what का, तो चार्जर जो है फास्ट है अट्ठारह वॉट का, ये चीज़ काफ़ी बढ़िया है C35 के साथ। बस एक कवर भी होता तो बॉक्स के अंदर काफ़ी बढ़िया हो जाता। चलिए दोस्तों ये सारा सामान तो C35 के साथ मिलता है बारह हज़ार में, लेकिन देखते हैं अगर आप नौ हज़ार खर्च करते हैं तीन हज़ार और सस्ता Hot 11 2022 के साथ क्या क्या दिया गया है, कितना फ़र्क है दोस्तों। अगर आप तीन हज़ार अपने बचा लेते हैं तो दोस्तों जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले मिल जाता है फ़ोन एक रैपर के अंदर, जिसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। इसके साथ दोस्तों आपको कवर भी दिया गया है और दोस्तों यूज़र मैनुअल मिल जाते हैं इस तरीके से। सिम इजेक्टर टूल पैकेट के अंदर है, एक टाइप सी केबल दी गई है, तो ये चीज़ काफ़ी बढ़िया है। Hot 11 2022 के साथ आपको 9000 में टाइप सी केबल मिल जाती है, ज़्यादातर फ़ोन्स के साथ नहीं मिलती। लास्ट में रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर, जो कि सिंपल टेन what का चार्जर है, दस वॉट का। तो दोस्तों आपको चार्जर को लेकर फ़र्क मिलता है, इसके साथ चार्जर फास्ट नहीं दिया गया जो C35 के साथ मिल जाता है, लेकिन इसकी कीमत तीन हज़ार कम है। तो दोस्तों रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं वो आपको इन्फिनिक्स के Hot 11 2022 के साथ भी काफ़ी बढ़िया ही मिल जाते हैं, क्योंकि कीमत भी नौ हज़ार है इसकी, तीन हज़ार कम है। और दोस्तों C35 की तरह सारी खूबियाँ मिल जाती हैं, बस एक चार्जर को छोड़कर। बाकी दोस्तों चलिए बात करते हैं फ़ोन के डिज़ाइन के बारे में। तो C35 का डिज़ाइन दोस्तों बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है, क्योंकि इसके अंदर आपको दोस्तों आईफोन लुक में डिज़ाइन मिलता है, स्क्वायर शेप में साइडों से। राइट साइड पर आप देख सकते हैं C35 काफ़ी बढ़िया लग रहा है। और दोस्तों Hot 11 2022 के अंदर भी आपको काफ़ी बढ़िया डिज़ाइन मिल जाता है, काफ़ी ज़्यादा ग्लॉसी, लाइट के रिफ्लेक्शन दोनों ही के बैक पैनल पर बहुत ज़्यादा बढ़िया लगती है। और दोस्तों कैमरे का मॉड्यूल आप देख सकते हैं, दोनों के अंदर आपको बड़े बड़े सेंसर दिए गए हैं। लेकिन दोस्तों C35 का जो डिज़ाइन है वो रियलिटी में दोस्तों बहुत ही ज़्यादा कमाल का है। आप देख सकते हैं दोस्तों कंप्लीट डिज़ाइन। अब आपको इन दोनों में किसका ज़्यादा अच्छा लग रहा है डिज़ाइन कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वैसे दोस्तों C35 आज के टाइम में जो है किंग है डिज़ाइन को लेकर इस बजट में, और अभी भी इसके कॉम्पिटिशन में दोस्तों C35 ही ज़्यादा बढ़िया लग रहा है Hot 11 से। मुझे भी दोस्तों C35 ज़्यादा बढ़िया लगा। आप कमेंट करके ज़रूर ही बताइएगा आपको इन दोनों में पसंद कौन सा आ रहा है डिज़ाइन को लेकर, क्योंकि दोस्तों डिज़ाइन में दोस्तों आजकल जो है बहुत ज़्यादा कंपटीशन चल रहा है और C35 जो है काफ़ी विनर है बाकी सारे स्मार्टफोन्स के कंपैरिजन में भी, और इसके साथ भी मुझे यही विनर लग रहा है। चलिए बात करते हैं दोस्तों डिस्प्ले के बारे में। तो दोस्तों दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको डिस्प्ले मिल जाती है IPS, और दोस्तों दोनों ही फ़ोन्स के अंदर आपको full H D plus display दी गई है। तो दोस्तों सी थर्टी फाइव के अंदर आपको full H D plus display मिल जाती है, चीज़ तो काफ़ी बढ़िया है, लेकिन नौ हज़ार में Hot 11 2022 के अंदर भी आपको full H D plus display दी गई है, तो ये चीज़ तो और भी ज़्यादा कमाल की है, क्योंकि दोस्तों इस बजट में आपको ज़्यादातर फ़ोन्स में नहीं मिलती। और डिस्प्ले का साइज़ थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा है इन्फिनिक्स के Hot 11 2022 का 6.7 इंचज़ की डिस्प्ले इसके अंदर, सी थर्टी फाइव में आपको दोस्तों साढ़े छः इंच की डिस्प्ले दी गई है सिक्स पॉइंट फाइव इंचज़ के आसपास। यूज़र इंटरफेस दोनों में आपको ऐसे मिल जाता है, आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। दोस्तों चलाने में दोनों ही स्मार्टफोन्स अच्छे लगते हैं, लेकिन दोस्तों मुझे ज़्यादा बढ़िया लग रहा है इन दोनों में रियलमी का सी थर्टी फाइव। आपको इन दोनों में किसका यूज़र इंटरफेस ज़्यादा बढ़िया लग रहा है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वैसे ही आपकी पसंद के ऊपर ही मैटर करता है कि अंदर से Features आपको देखने में इन्फिनिक्स के ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं या फिर रियलमी के। मुझे दोस्तों इन दोनों में सी थर्टी फाइव ज़्यादा बढ़िया लगा। इसके अलावा दोस्तों डिस्प्ले के अंदर आपको नाइन्टी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट दोनों में से किसी में भी नहीं दिया गया, नॉर्मल सिक्सटी हर्ट्ज़ का ही मिलता है। तो इस चीज़ में दोनों एक जैसे हैं, इस चीज़ में वैसे दोनों एक जैसे हैं। डिस्प्ले की क्वालिटी मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ दोस्तों, डिज़ाइन ज़्यादा बढ़िया इन्फिनिक्स के अंदर पंचहोल कैमरे वाला डिज़ाइन है, Realme C35 के अंदर नॉच वाला डिज़ाइन मिलता है आपको। लेकिन बात करते हैं अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ डिस्प्ले की क्वालिटी के बारे में। तो दोस्तों क्लियरली आप देख सकते हैं डिस्प्ले के जो कलर्स हैं, ब्राइटनेस हैं, वो रियलमी के अंदर ज़्यादा बढ़िया है इन दोनों में। डिस्प्ले की क्वालिटी जो सबसे इंपॉर्टेंट होती है वो दोस्तों आपको रियलमी के सी थर्टी फाइव के अंदर ज़्यादा बढ़िया मिलती है। इसके अलावा दोस्तों लेफ्ट साइड से आप देखेंगे दोनों को सिम की ट्रे दी गई है इस तरफ, दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं दोनों के अंदर आप। रियलमी में वॉल्यूम के बटन इस तरफ ही हैं सिम की ट्रे के नीचे। इसके अलावा दोस्तों नीचे की साइड से आप देखेंगे तो charging port, speaker, mic, headphone jack मिल जाता है। फिंगरप्रिंट स्कैनर दोस्तों दोनों में आपको साइड में दिया गया है पावर के बटन के अंदर। इसके अलावा दोस्तों स्पीड अभी चेक करेंगे इनकी कि कितनी ज़्यादा फास्ट आपको मिलती है, किसके अंदर ज़्यादा बढ़िया है। ऊपर से देखेंगे तो दोस्तों प्लेन डिज़ाइन है, इस तरफ कुछ नहीं दिया गया। हेडफोन जैक इन्फिनिक्स में आपको ऊपर की तरफ मिल जाता है, रियलमी में नीचे की तरफ है। फिंगरप्रिंट स्कैनर की स्पीड देखिए दोस्तों इन्फिनिक्स की आप, जैसे मैंने टच किया ये इतना टाइम लगता है अनलॉक होने में, तो काफ़ी ज़्यादा फास्ट है, वैसे दिक्कत नहीं है कोई। और Realme C35 भी काफ़ी ज़्यादा फास्ट है, तो आपको सी थर्टी फाइव की स्पीड भी काफ़ी बढ़िया मिल जाती है, आप देख सकते हैं। और दोस्तों इन्फिनिक्स की भी आपको स्पीड काफ़ी अच्छी दी गई है, तो इस चीज़ में दोनों बढ़िया है, थोड़ा सा ज़्यादा बेटर सी थर्टी फाइव ही है वैसे। फेस अनलॉक को लेकर दोस्तों आप देख सकते हैं स्पीड आपको कुछ इस तरीके से मिलती है। सी थर्टी फाइव विनर है दोस्तों फेस अनलॉक में भी और फिंगरप्रिंट स्कैनर में भी, यही ज़्यादा फास्ट वर्क कर रहा है। इसके अलावा दोस्तों दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको चार जी बी रैम, चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज दी गई है, four G B, sixty four G B, तो इस चीज़ में दोनों बढ़िया हैं। लेकिन Hot 11 और भी ज़्यादा बढ़िया है, नौ हज़ार कीमत है, कम रेट है और रैम और स्टोरेज आपको सी थर्टी फाइव की तरह मिल जाती है। इसके अलावा दोस्तों दोनों के अंदर आपको एंड्रॉइड का इलेवन वर्जन ही मिलता है। इस चीज़ में दोनों एक जैसे हैं दोस्तों, अगर ट्वेल्व होता दोनों के अंदर तो काफ़ी बढ़िया रहता है क्योंकि लेटेस्ट फ़ोन है। चलिए दोस्तों दोनों को रीस्टार्ट करते हैं, देखते हैं स्पीड आपको किसके अंदर ज़्यादा बढ़िया मिलती है। तो दोस्तों दोनों फ़ोन्स को मैं एक साथ रीस्टार्ट कर देता हूँ। बात करें दोस्तों प्रोसेसर के बारे में तो Hot 11 2022 के अंदर आपको यूनिसॉक का T six one zero processor दिया गया है। सी थर्टी फाइव के अंदर आपको यूनिसॉक का T six one six processor मिलता है। अब देखिए दोस्तों अगर आप एक हैवी यूज़र हैं, परफॉर्मेंस आपको बढ़िया चाहिए तो वैसे इन दोनों में ज़्यादा बढ़िया प्रोसेसर आपको सी थर्टी फाइव के अंदर मिल जाता है।
इसके अंदर आपको प्रोसेसर और ज़्यादा बेटर दिया गया है। इसी के साथ दोस्तों बात करें बैटरी के बारे में तो दोनों के अंदर आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिल जाती है। एक दिन का बैटरी बैकअप दोनों के अंदर आपको आराम से मिल जाएगा। बाकी दोस्तों सी थर्टी फाइव के साथ चार्जर फास्ट है, तो ये चीज़ आपको ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है सी थर्टी फाइव के अंदर। इसके अलावा दोस्तों रीस्टार्ट टेस्ट के अंदर देख लेते हैं कौन सा फ़ोन विनर है, कौन सा ज़्यादा फास्ट वर्क कर रहा है। दोस्तों सी थर्टी फाइव जो है पहले ऑन हो चुका है, पासवर्ड लगा देते हैं, आप देखिएगा मैं थोड़ी देर आंखें बंद कर लीजिए। इसके अलावा दोस्तों सी थर्टी फाइव जो है दोस्तों विनर है इन दोनों फ़ोन्स के अंदर। एप्लीकेशन ज़्यादा जल्दी लोड हो चुकी हैं इसके अंदर। कुछ नॉर्मल एप्लीकेशंस भी ओपन करके देखते हैं दोस्तों। वैसे दोस्तों ओवरऑल ज़्यादा बढ़िया वैसे इन दोनों के अंदर सी थर्टी फाइव ही है, क्योंकि इसके अंदर आपको प्रोसेसर और ज़्यादा बेटर मिल जाता है। हैवी यूज़ के अंदर ये आपको ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस देगा। हॉट इलेवन के अंदर आपको मेन कैमरा थर्टीन एम पी का मिलता है, तेरह मेगा पिक्सल, और सी थर्टी फाइव के अंदर आपको मेन कैमरा फिफ्टी एम पी का मिलता है, पचास मेगा पिक्सल। परफॉर्मेंस जो है दोस्तों कैमरे की वो टेस्ट कर लेते हैं दोनों के अंदर। ऐसा लग रहा है ना जैसे Hot 11 की ब्राइटनेस मैंने कम कर रखी है, लेकिन दोस्तों इसकी ब्राइटनेस बिल्कुल फुल है। लेकिन दोस्तों आपको क्वालिटी जो है फोटोज़ की वो आपको सी थर्टी फाइव के अंदर ज़्यादा बेटर मिल जाती है। ऐसा लग रहा है इस Hot 11 की जो है ब्राइटनेस मैंने कम कर रखी है, लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों बिल्कुल भी। Hot 11 की ब्राइटनेस बिल्कुल फुल है, क्वालिटी आपको फोटोज़ की सी थर्टी फाइव में ज़्यादा बढ़िया मिलती है। हालांकि इसका भी कैमरा नॉर्मल ही है दूसरे फ़ोन्स के कंपैरिजन में जो इस बजट में मिलते हैं बारह हज़ार के आसपास, फिर भी इन दोनों के कंपैरिजन में कैमरे को लेकर सी थर्टी फाइव विनर है। अब ये सारी खूबी कमी आपको मिलती है दोनों के अंदर। चलिए बात कर लेते हैं आपको दोनों में से कौन सा खरीदना चाहिए। देखिए दोस्तों अगर आपको डिस्प्ले की क्वालिटी बढ़िया चाहिए तो सी थर्टी फाइव आप खरीदिएगा, तीन हज़ार नहीं बचाइएगा वरना आपको भारी पड़ जाएगा, क्योंकि डिस्प्ले की क्वालिटी आपको सी थर्टी फाइव के अंदर ही ज़्यादा बढ़िया मिलती है। इसी के साथ आपको डिज़ाइन बढ़िया चाहिए, डिज़ाइन आपको अच्छा लगता है फ़ोन के अंदर, बिल्कुल भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना डिज़ाइन को लेकर, तो सी थर्टी फाइव आपके लिए ज़्यादा बढ़िया रहेगा। बहुत ही कमाल का डिज़ाइन है इसका। और दोस्तों अगर आपको जो है परफॉर्मेंस ज़्यादा बढ़िया चाहिए तो भी सी थर्टी फाइव आपके लिए ज़्यादा बढ़िया रहेगा। प्रोसेसर इसके अंदर आपको ज़्यादा अच्छा मिल जाता है। लेकिन दोस्तों अगर आपका बजट जो है कम है, नौ हज़ार के आसपास है, तो Hot 11 2022 भी बहुत ही कमाल का स्मार्टफोन है, क्योंकि कीमत कम है इसकी, डिस्प्ले का साइज़ बड़ा मिल जाता है, बैटरी अच्छी दी गई है कम रेट में, रैम और स्टोरेज भी अच्छी मिल जाती है। इसी के साथ दोस्तों इसका डिज़ाइन भी सही है और परफॉर्मेंस भी आपको इसके अंदर रेट के हिसाब से सही मिल जाती है। फिंगरप्रिंट स्कैनर भी साइड में मिल जाता है, पावर के बटन के अंदर काफ़ी क्लासिक लगता है। दोस्तों अगर आपका बजट जो है कम है तो आप Hot 11 2022 खरीद सकते हैं। बढ़िया डिस्प्ले साइज़, इसी के साथ अच्छी बैटरी और ठीक ठाक परफॉर्मेंस के लिए, और दोस्तों अच्छी रैम और स्टोरेज के लिए। बैटरी भी सही दी गई है इसके अंदर, तो आप इसको खरीद सकते हैं अगर आपका बजट कम है। लेकिन दोस्तों अगर आपको इन दोनों में से कोई सा खरीदना है तो ज़्यादा बेटर वैसे सी थर्टी फाइव है, क्योंकि क्वालिटी वाइज डिस्प्ले ज़्यादा बढ़िया है, डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा है, कैमरा ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है, प्रोसेसर और ज़्यादा बेटर दिया गया है, और बैटरी बैकअप तो इसके अंदर आपको अच्छा मिल जाएगा Hot 11 की तरह, लेकिन इसके साथ चार्जर फास्ट है बॉक्स के अंदर। तो दोस्तों अगर आपका बजट जो है थोड़ा बढ़ सकता है तो आप सी थर्टी फाइव ले सकते हैं। बाकी जो चीज़ें Hot 11 के अंदर कम रेट में आपको बढ़िया मिल जाती हैं, बढ़िया रैम और स्टोरेज, अच्छी बैटरी, बड़ी डिस्प्ले, इसी के साथ दोस्तों बढ़िया परफॉर्मेंस, दोस्तों आप Hot 11 भी खरीद सकते हैं, ये भी आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके दोस्तों आपको सी थर्टी फाइव ज़्यादा बढ़िया लगा, ज़्यादा क्वालिटी वाइज बढ़िया होने की वजह से, और थोड़ा रेट ज़्यादा है इसका। लेकिन दोस्तों आपको कौन सा अच्छा लग रहा है फिर भी कमेंट करके ज़रूरी बताइएगा। कम रेट में Hot 11 या ज़्यादा कीमत में दोस्तों सी थर्टी फाइव।
इसके अलावा दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो इसको एक लाइक करके ज़रूर जाइएगा। चैनल पर आप नए हैं, सब्सक्राइब आपने नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नई वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। इसके अलावा दोस्तों वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर ज़रूर कर दिएगा व्हाट्सएप और फेसबुक पर। इसके अलावा दोस्तों रेट जो है इनके चेंज होते रहते हैं, कई बार ऑनलाइन सेल लग जाती है तो लेफ्ट साइड पर जो दोस्तों ऑप्शन आ रहा है व्यू प्रोडक्ट्स का, इस पर क्लिक करके एक बार रेट ज़रूर चेक कर लीजिएगा। हो सकता है जब आप ये वीडियो देख रहे हो तो और सस्ते मिल जाए दोनों आपको ये, तो चेक ज़रूर कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।